नमस्कार दोस्टों स्वागत है आपका फिर से हमारी यूट्यूब चैनल ओल राउंड पंकच में जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पहुत कम ऐसे लोग है जो हनी बी और येलो बी के बारे में डिफ्रेंस जानते हैं हमारी चर्चा का यही टोपिक होगा कि हम इन पांच टोपिक पर बात करेंगे जैसे कि पहलो हनी बी के बारे में हो गया उसके बारे में आपको डिटेल में बताए जाएगा फिर उसका जो नेश्ट होता है उसके बारे में और उसके जो नेश्ट होता है उसके बारे में और आ कहना चाहूंगा कि आप वीडियो को अंद तक देखीगा क्योंकि आपको इसमें बहुत इच्छी और तो दोस्तों आज का हमारा पहला टोपिक होगा हनी वी के बारे में नाम से ही जैसे की पता लग रहा है हनी वी मतलब की मदू मखी जो मखी शहद बनाती तो चलिए दोस्तों पहले तो आप इसको हर एंगल से देख लीजी आपको इसमें पता चल जाएगा कि इसकी हाइट कलर और इसकी साइज क्या होती है यह कैसी दिखती है उस तो बारत में इसकी बहुत सारी प्रजादिया पाई जाती है परंतु एक पिस मेली फेरा नाम की यह कैसी प्रजादिया जो होता है में शयद का निर्मार करती है इस प्रजादी द्वारा कृतिम रूप से भी शयद का निर प्रवाइप में प्रयोग भी लिया जाता है साथ में अनेग आयूरवेटिक डोटर इसको रिकमेंड करते हैं और अगर शहेद की गुणवता की बात की जाये तो मैं आपको recommend करूँगा जो नेजरों से प्रत प्राप्त किया गए नो ही आप इस्तेमाल करें क्योंकि नेजरों और करतिम दो प्रकार के शइद लोते हैं क्रतिम प्रकार का जो शहर होता है उसमें क्या होता है जो भी मालब शय०वाली मख्ही आप अन्यक श्रमिग माँती है वो जाकर करकर मक्रंद लेकर क्या आती है जिसमें लार्जार्न दॉस्वरा शय०वारा शय०्र का निर्माण किया जाता है उसको एकषटा किया तो क्रतिम वाले चत्ते होते हैं और एक जो होते हैं नेचुरल चत्ते होते हैं अब नेचुरल चत्तों में क्या होता है वो आपको कहीं पर भी मिल जाएंगे उनके 20 लाए जाते है और उनको पन पाया जाता है उसमें मलब उनको उनकी प्रोसेस स्टार्ट कर दी जाती है मदू मक्ही के छत्तों में तीन परकार की 20 पाई जाती है जो फर्स्ट भी होती है वो रानी मक्ही होती है ना queen बोला जाता है जिसको और जो second होते हैं वो होते हैं nervous और third number पर आते हैं shrumming जो शहद का निर्मार करते हैं queen एक छत्ते मर एक ही पाई जाती है narrow की संख्या लगबग 100 या 100 से थोड़ी अधिक हो सकती है और जो shrumming होते हैं यह जारों की संख्या में उस शर्ते में available हो वीडियो के लास्ट में अच्छे से honey bee का जो nest होता है उसका post-martum करके देखेंगे फिलाल अब yellow bee के बारे में बात करते हैं आज मेरा वीडियो बनाने का मकसद यही था कि मैं आपको yellow bee के बारे में जितनी विचानकारी हो सकती है मैं आपको provide करवा हूं तो दोस्तो यलो भी मतलब जैसे की देखने से पता चल रहा है यह एक yellow color की भी होती है और दिखने में काफी aggressive होती है हाँ यह सच है यह बहुत aggressive होती है अगर यह आपको अपने nest के आसपास घूमते फिरते भी देख लेती है तो यह बिना सोचे समझें आपको bite कर सकती है और हो सकता है दस या पंद्रा यलो भी आपको अगर bite कर जाए तो आपके pollution नहीं होना चाहिए ऐसे इसतानों पर यह पाई जाती है यह कहीं गाऊं मर्मिल सकती है आपको बट्यापको शहरों में कहीं हनी होता है इसमें तो इसलिए इसकी फार्मिंग करने से कोई अच्छा खासा फाइनेश्यल प्रोफिट नहीं होता इसलिए इसकी फार्मिंग भी नहीं किया जाती परन्तों इसका जो नेस्ट होता है उसका आयुर्वेदिक medicine बनाने में बहुत अच्छा उप्योग लिया गया है आयुरुएद में इसके जो नेस्ट होती है उससे काफी परकार के आयुरुएदिक डवाईयां बनाई जाती है जिसमें एलोपेशिया से related hair fall से related और काफी सारे आयुरुएदिक फॉर्मूले इससे related लिखे जा चुके हैं दोस्तों इसके नेस्ट का पॉस्मार्ट हम वीडियो के अंत में करेंगे तो इसलिए आप वीडियो को पूरा देखिए और आपको पता चल जाएगा कि जो यलो भी होती है उसका नेस्ट देखने में किस परकार का होता है तो चलिए दोस्तों शुरू कर आप यह दोनों साइड से ऊपन रहता है मतलब इसके यहां पर भी हो लोंगे ठीक है और गशाइड में सेम का सेम होगा तो आप देख सकते हैं और इसमें काफी सारा वेक्स होता है वेक्स मतलब यह आप दबा करके देखोगे न इसको आपको बहुत ही एक्दम सॉफ्ट सॉ रहने के बाद भी नहीं सूपता है क्योंकि इसके अंदर काफी मादरा में wax होता है और ये दोनों साइड से open होता है देखिए आप इसके hole देख सकते हो बहुत छोटे-छोटे hole होंगे ये जो honeybees होती है ये उनका nest है इसमें share making की जाती है और wax making की जाती है दोस्तों ये nest जो ह होती है जो इसको दोनों साइड से अलग-अलग दो पार्टेशन करती है इसके एक पार्टेशन ये वाला साइड हो जाता है दूसरा पार्टेशन ये वाला साइड हो जाता है इन दोनों में honeybees रहती है ये पूरी तरह से wax का बना होता है और इसमें जो ये wax में बनेवे hole है इन में ही वो honeybee अपना जो process होता है वो complete करती है तो दोस्तों आपको थोड़ी बहुत जानकारी हो गई होगी इसके बारे में कि ये दिखता कैसा है और कैसा होता है ठीक है अब मैं आपको बताता हूँ कि जो यलो भी का nest होता है वो किस परकार होता है तो दोस्तों आप देख सकते हो ये जो ये यलो भी का है जिसको तत्य बीरड बोला जाता है ये क्या होता है ये उसके जैसा बिल्कुल नहीं होता उसमें wax होता है और honey होता है ये जो है देख सकते हो आप पूरी तरह के से सुकावा है और इसमें क्या होता है ये आपके जो ओपन रहेगा सरफ एक साइड से ही ओपन रहेगा ये एक साइड से आप देख सकते हो पूरा का पूरा ओपन है अब जब बात करते हैं इसके दूसरे साइड की तो दूसरे एक बिल्कुल पेक रहेगा इस पेड़ों पर लगा रहेगा तो यह उपर वाले कि उसका यहां से हिपका रहता एट है किसी भी बिल्डिंग के उपर बात करते हैं इस घी ठीक है तो इसको आप देख सकते हो बिल्कुल सुका होगा और यह पेपर वास्ट भी बोला जाता है इसको पेपर के टाइप का होगा जबकि वह एक दूम वेक्स टाइप का होता है जो नीचे पड़ा है वह आपके यह यलो बीकानेश्ट तो इन दोनों क इसको एक बार कटिंग करके दिखा दूगा उससे पहले मैं बता देना चाहूं काफी लोग कहते हैं कि जो यलो भी होती हो बहुत छोटे-छोटे नेश्ट बनाती है इतने बड़े तो बनाती नहीं है तो अब मैं आपको दिखाना चाहूंगा इसमें बहुत बड़ी इसका है इससे जो छोटी साइज आती है वो मैं आपको दिखाना चाहूंगा यह उससे छोटी साइज का है हाना यह भी सेम वैसा ही यह उपर से एकदम ड्राई होगा और बेक से पूरा पेक होगा हाना यह उसका उपर का जो पॉइंट होता है जहां से यह चिपका रहता है इससे फोटा सा दिखा देता हूँ, यह इससे थोड़ा छोटा है, सेम है, ठीक है? ए फार नुम्बर पर आता हे, जो यह उससे भी छोटा है, यह उससे छोटा है, यह इसका जो पॉइंट होता है, वो वाला है, उपर थोड़ी डिश्ट लगी हूँ, यह काफी पूराना है अब मैं आपको थर्ड दिखा देता हूं फौर्थ यह जो है यह उससे भी छोटा है यह उसे भी छोटा है जीस को उस्यक्त हैं में पास जो आप देख सकते हो do use whatever you have ऐसे एक है आप देखिए सबके पीछे यह सी थे एक चोंटा या 아bnज यह मेर्स यह है कि आप देखिए कि एप पीछे से पूरा पेक है या नहीं है यह नहीं है आज आप्पका सबसे खासियत कि कही होता है नेश्ट यह पीछे से बिल्कुल टैया है और आगे से बिल्कुल o're again और आपको अगर पता करना हो कि यह नेचुर्ल तरीके से forehead हो चुका है या नहीं हो चुका है तो उसके लिए सिंपल सा आईडिया है आप देख सकते हो कि इसके उब और यह यह लेता है जो वाइट वाइट पार निकल रहे हैं यह को राव होता है यह हो जब तक ल्रॉस से अंदर ऊपर से इसे बाहर बेन जाता है उसके बाद क्या करता है वे उसको अंदर से कड़ करता है और बहार निकल तो पूरी तरीके से इसे ऊपन हो जाता है और वह आउट हो जाते हैं, इसमें से ठीक है यह नीच्रूल करने नहीं रहने को धितने यह इसा व्याइड नहीं है और niż जो एकदम ठीक है तो आप देख सकते हो इसके अंदर कुछ नहीं था यह बिल्कुल छोटा सा नेश्ट है जो भी इसने बनाया था बट उनका सीजन ओफ हो गया होगा तो यह उसको छोड़ करके चली गई तो यह एकदम यूज ले से जो यूजफूल है उसके बारे में मैं आपक होते हैं यह थोड़े से मोटे होंगे और इन में देखिएगा आप यह ऐसा ऐसा कुछ सिप्टम दिखेंगे आपको यह ब्राउन ब्राउन कलर के इसके अंदर से ठीक है यह क्या होता है जब लार्वा इसके अंदर रहते हैं तो कुछ आउटपुट निकाले जाते हैं लार यह थी खासी जड़ी बूटियों से मिलकर के बना होता है जिससे भी आपको काफी री ग्रोथ में फायदा होता है तो इसका बेस यही था दोस्तों अगर आपको कोई बोलता है कि यह जो है यह यलो बी का नेश्ट है तो बिलकुल नहीं दोस्तों यह एकदम हनी बी का नेश इसमें ना तो honey होता है ना wax होता है अगर आपके साथ fraud हुआ है आपको लगता है कि आपको किसी ने yellow bee का nest बोल कर honey bee का दिया हो तो आप उसको return कर सकते हो या उससे cash bake ले सकते हो क्योंकि यह आपकी priority है अगर आपसे कोई जूट बोल करके कोई चीज बेसता है आपको तो यह गलत है अगर आप yellow bee का nest मंगवा रहे हो तो आपको yellow bee का ही मिलना चाहिए अगर आप honey bee का मंगवा रहे हो तो आपको honey bee का मिलना चाहिए बड़ जो रामदेव बाबाजी ने recommend कर रखा है कि आप yellow पेशिया वगेरा में इस्तेमाल कर सकते हो जो तत्य या बीरड का चत्ता होता है वो ये वाली चीज होती है ये वाली नहीं होती है आप जो मारकेश से या ओनलाइन खरीदते हो प्रोपोलिस पाउडर वो yellow bee के nest नहीं बना होता है वो honey bee के nest बना होता है तो आप थोड़ा सक सावधान रहे द्यान रखे धन्यवाद दोस्तो अगर आप चाहते हैं मैं इसी परकार वीडियो कंटीन्यू बनाता रहूं तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और नीचे कमेंट करें धन्यवाद दोस्तो आप अपना प्यार इसी परकार मेरे साथ बनाये रखें